C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। कक्षा छः के लिए द्वितीय भाषा के रूप में हिंदी की पाठ्यपुस्तक दूर्वा, भाग एक।
अट्ठाईसवां पाठ, गधा और सियार, चित्रकथा दो। पृष्ठ संख्या 134 से 140 तक। अब प्रस्तुत है पाठ गधा और सियार।
चित्र एक। गधा और सियार में अच्छी मित्रता थी। वे दोनों एक साथ रहते, एक साथ भोजन की खोज में निकलते। चित्र दो। चांदनी रात थी। दोनों भोजन की खोज में निकले। चित्र तीन। वे ककड़ी के खेत के पास पहुँचे। चित्र चार। ककड़ी देखकर उनकी भूख और तेज हो गई। वे दोनों खेत के भीतर पहुँचे। चित्र पाँच। पेट भर ककड़ी खाने के बाद दोनों खुश हुए। सियार साधारण खुशी को महत्व नहीं देता था। वह चुप रहा, लेकिन गधा चुप नहीं रह सका। वह बोला, मित्र, मज़ा आ गया। अब गाना गाने का मन हो रहा है। चित्र छह। सियार ने गधे को समझाने की कोशिश की। मुँह ना खोलना, किसान जग गया तो लेने के देने पड़ जाएँगे। चित्र सात। तब गधा बोला, किंतु मैं खुश हूँ, अब मैं खुशी में गाए बिना नहीं रह सकता। गधे ने सियार की बात नहीं मानी, वह ज़ोर से गाने लगा। चित्र आठ। किसान गधे की हेंचू हेंचू आवाज़ सुनकर जाग गया और सोचने लगा हम्म लगता है खेत में गधे आ गए हैं। चित्र नौ, किसान लाठी लेकर दौड़ा आया। चित्र दस, सियार किसान को देखकर भाग खड़ा हुआ, लेकिन गधा पकड़ा गया। चित्र ग्यारह, किसान ने गधे की खूब पिटाई की। चित्र बारह, बेचारा गधा मार खाता रहा। दूर खड़ा सियार दुखी मन से मित्र गधे की दुर्दशा देखता रहा। किसान गुस्से में गधे से बोलता है, तुमने फिर खेत की ओर मुँह किया तो तेरी जान निकाल लूँगा।
चित्र तेरह। किसान ने गधे को मार मार कर खेत से बाहर भगा दिया। चित्र चौदह। गधा नीचे पड़ा पड़ा कराह रहा था। सियार गधे के पास धीरे धीरे आया। गधा बोला, हाय हाय, मैं मर गया। दोस्त, मेरी दवा कराओ। दर्द से मरा जा रहा हूँ। लगता है मेरी हड्डियाँ कई जगह से टूट गई हैं। आह आह। चित्र पंद्रह। सियार ने गधे के आँसू पोछे, ढांढस बंधाया, लेकिन गधा धैर्य छोड़कर चीख चिल्ला रहा था। सियार गधे से बोला, मैंने तुम्हें सावधान किया था मित्र, पर तुमने मेरी बात नहीं मानी। सिर पर संकट बुला लिया। अब पीड़ा हो रही है तो तुम्हें ही सहनी पड़ेगी। चित्र सोलह। गधा सियार से बोलता है, मैंने क्या गलत किया है दोस्त? खुशी में गाना गाना मेरा स्वभाव है, यह मेरी गलती नहीं है। मैं मानता हूँ कि जो लोग खाने के बाद गाते नहीं, वे अच्छे नहीं होते। जब गधे ने तर्क दिया तो मित्र की मूर्खता पर सियार को हँसी आ गई। चित्र सत्रह। सियार गधे से बोला, तेरा स्वभाव और तेरा तर्क दोनों भले हैं मित्र, पर गलती यह है कि धैर्य के साथ रहकर उचित समय को पहचानने की बुद्धि तुझ में नहीं है, इसीलिए तुम संकट में पड़ गए। सियार की बात गधे की समझ में आ गई। चित्र अठारह। तुम ठीक कह रहे हो दोस्त, धैर्य नहीं रखने के कारण पेट भरते ही मैं गाने लगा। खुशी को भी भोजन की तरह पचाना आवश्यक है और समय की पहचान भी धैर्य के बिना नहीं हो सकती। धैर्य से रहने और उचित समय को पहचान कर कार्य करने की बुद्धिमानी गधे ने कष्ट में पड़कर सीख ली।
अभ्यास एक। यहाँ कुछ कथन दिए गए हैं। आप बताएँ कौन सा कथन किसका है?
कथन एक, अब गाना गाने का मन हो रहा है। कथन दो, जो लोग खाने के बाद गाते नहीं, वे लोग अच्छे नहीं होते। कथन तीन, धैर्य के साथ रहकर उचित समय को पहचानने की बुद्धि तुझमें नहीं है। कथन चार, खुशी को भोजन की तरह पचाना आवश्यक है। दो, अब इन प्रश्नों के उत्तर दीजिए। प्रश्न संख्या एक, सियार ने गधे को गाना गाने से मना क्यों किया? प्रश्न संख्या दो, ककड़ी खाने के बाद गाना गाने की गलती गधे ने क्यों की? प्रश्न संख्या तीन, गधे ने कष्ट में पड़कर सियार से कौन सी बुद्धिमानी सीखी?
दूर्वा भाग एक। अभी आप सुन रहे थे कक्षा छः के लिए द्वितीय भाषा के रूप में हिंदी की ध्वनि पाठ्य पुस्तक। कलाकार प्रवीण शर्मा, तिलक राज, राजेश आहूजा और सत्यश्रवा शर्मा। ध्वन्यांकन बटी लैंगलिंगडो तथा निर्माण, निर्देशन व ध्वनि संपादन वंदना अरिमर्दन तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T.